दोस्तों आज हम देखेंगे कि फैक्ट्री में प्लास्टिक चावल कैसे बनता है। उससे पहले कि आपको बता दूं कि मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया जा रहा है कि यह प्लास्टिक का चावल चीन से भारत आ रहा है, क्योंकि व्यापारी पैसे कमाने के लालच में नकली खाने पीने की चीजों को भारत में सप्लाई कर रहे हैं। और अगर आप भी मार्केट से चावल खरीद कर खाते हैं तो आज इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना चाहिए, क्योंकि कहीं आप प्लास्टिक वाला चावल तो नहीं खा रहे हैं। आज के समय नकली दूध से लेकर मिलावटी पनीर तो बाजार में बड़े आराम से बिक ही जाता है, लेकिन अब तो मार्केट में नकली चावल भी आ गया है। जी हाँ दोस्तों, कुछ दिनों पहले देश के कई राज्यों में नकली चावल बिकने की खबर वायरल हुई थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्लास्टिक के नकली चावल किस प्रकार बनाए जा रहे हैं। दोस्तों प्लास्टिक के नकली चावल बनाने के लिए सबसे पहले ये फर्जी फैक्ट्री वाले सफेद प्लास्टिक के पॉलीथीन खरीद लेते हैं और फिर उन प्लास्टिक की पॉलीथीन को एक वर्कर मशीन में डालता रहता है, जिससे यह मशीन इस पॉलीथीन को पिघलाकर प्लास्टिक के सफेद धागे बनाती चली जाती है और फिर इन प्लास्टिक के धागों को पानी में सुखाकर कड़क कर लिया जाता है और फिर इन प्लास्टिक के सूखे और कड़क धागों को ये मशीन चावलों के शेप में काटती चली जाती है, जिससे सफेद प्लास्टिक का चावल पूरी तरह से तैयार हो जाता है। और फिर बाद में इस चावल को ओरिजिनल चावल के साथ मार्केट में सप्लाई कर दिया जाता है, जहां से हम और आप खरीद कर खाते हैं। तो अब बात करते हैं कि नकली प्लास्टिक के चावल की पहचान कैसे करें। तो आपको बता दें कि नकली चावल बिल्कुल असली चावल की तरह दिखता है और इसे पकाने पर भी इसमें नकली होने का पता नहीं चलता, यहाँ तक कि इसके आकार और रंग में भी फर्क नहीं पाएंगे। तो चलिए आपको बताते हैं कि नकली चावल की पहचान कैसे करें। नंबर 1, नकली चावल असली चावल की तुलना में ज्यादा चमकीला होता है। नंबर 2, नकली चावल के सभी दाने एक ही साइज के होते हैं और इनकी बनावट भी लगभग एक जैसी होगी, जो कि असली चावल में ऐसा नहीं होता है। असली चावल में कुछ दाने छोटे तो कुछ दाने बड़े होते हैं। दोस्तों ऐसे ही जानकारी भरी वीडियो देखने के लिए वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं भारत में खाई जाने वाली सभी चीजें फैक्ट्री में कैसे बनती हैं इसके बारे में आपको अवेयर कराता रहूंगा। दोस्तों अब आपको स्क्रीन पर दो और वीडियो दिख रही होगी, दोनों वीडियो बहुत अच्छी है, देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें। धन्यवाद।